हलो बच्चो कैसे हो सब मैं हो निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का डाउटनेट में तो पिटा आज ना हम एक अलग सबसे अलग टॉपिक शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है मौडल वर्ब्स अब यह टॉपिक ना मैंने आपको अभी अभी शुरू करवाया क्यूं क्यूंकि हम लोगों ने अगर वर्ब्स पढ़ लिया ना तो आप बहुत असानी से मौडल वर्ब्स क्या होते हैं ठीक है आज इसका है लेक्चर नंबर वान एकदम बेसिक से आज हम ल आने वाला है क्लास के अंदर तो आप लोग ठीक है ध्यान से सुनना समझना और आने वाले कुज में भाग लेना ठीक है चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास को अब एक बात बताओ हम लोग जब वर्ब पढ़ रहे थे हाना पिछली क्लास में आप लोगों ने वर्ब् में क्या हुआ हम लोगों ने ना वर्ब जब बटे तो कितने भागों में बटे विटा वर्ब जब बटे तो आपके बटे एक तो में वर्ब में किस के अनुसार अपनी परिभाशा के अनुसार एक तो में वर्ब में बटे हना और एक हेल्पिंग वर्ब में बटे ठीक है भ चालो तो हम ये तो पढ़ चुके ये भी पढ़ चुके ये पूरा हिस्सा हम खतम कर चुके हैं हमारे वर्ब के टॉपिक में जो पिछली बारी किया था बचता है helping verb अब helping verb के अंदर क्या होगा बेटा helping verb में मैंने आपको बताया था कि दो प्रकार की क्रिया होती है हना सहायक रिया दो प्रकार से होती है एक helping verb वह होती है जो आपको पूरा का पूरा time हना किसका time वह मेन verb की बारे में information देती है क्या information कि वह main용 वह main verb जो action है वह कब हुआ और किस mood में हुआ तो बिटा time के बारे में बताने वालीaires helping verb हैं उनके बारे में हमने कहां पढ़ा था उनके बारे में हमने टेंस में पढ़ लिया है ठीक है तो यह तो हो चुका अब बचा मूड के बारे में कि भाई में काम को में वर्ब को करने के पीछे का मेरा मूड कैसा था किस मूड से मैंने वो काम किया उसके बारे में मुझे कौन बताता है उसके बारे में मु में वर्ब दो प्रकार के वो भी पढ़ लिया, helping वर्ब दो प्रकार के हैं, एक बताता है time वो हम tenses में कर चुके, बचा क्या, यह जो हमें मुख्य काम को करने के पीछे के mood के बारे में बताता है, वो हम नहीं करे हैं, तो वही आज हम शुरू कर रहे हैं, तो यह तो आपको प हुल बोलते हैं, पर वो होता एक ही बच्चा है, ठीक है बटा, तो यह क्या है, यह है हमारे auxiliary verbs, इनको helping verb से भी जाना जाता है, तो आपको confused नहीं होना है, helping verb अलग है, auxiliary verb अलग है, एक ही है, दो नाम है इसके, ठीक है, अब यह एक तरीके के model verbs जो हैं, इसके बारे में हम पढ करने का main action को करने के पीछे का जो mood है, वो मुझे बताता है, मेरा, कौन, मेरा model verb, ठीक है, जैसे की, मैं example के तौर पे बोलू बेटा, की, ठीक है, I can speak in, क्या, बेंगॉली, I can speak in Bengali, ठीक है, I could walk for three kilometers when I was young, ठीक है, yeah, when I was a child, a child, ठीक है, अब यहां परना, यह दो क्या है, यह दो आपके सामने वाक्य देदी, वाक्य नमबर टू, यह है आपका वाक्य नमबर एक, ठीक है, वाक्य नमबर दो, वाक्य नमबर एक, पिटा, यहां फिर एक और वाक्य देदेते हैं, ठीक है, तीसरा वाक्य देदेते हैं I will complain about you to the principle, ठीक है, अब यहाँ पर तीन वाक्या आपके सामने लिखे होई हैं, चलो, पहले वाक्या में, वाक्या नमबर एक, पहले वाक्या में, क्या काम हो रहा है, I can speak in Bengali, बिटा speak करने का काम हो रहा है, बोलने का काम हो रहा है, तो यहाँ पर यह जो शब्द है, can, यह मुझे बता रहा है कि मेरे को यह काम करने का मूड कैसा है, भई, Bengali में बात करना, काम क्या है, बात करना, किस में, Bengali में, ठीक है, तो इस कारे को करने का मूड कैसा है, मै मैं कर सकती हूं तो मैं यहां पर ना अपनी योग्यता अपनी अबिलिटी बताना चाहा रही हूं कि बेंगॉली में जो बोलना है ना बेंगॉली में जो बात करना है वो मैं कर सकती हूं हो सकता है आप कर सकते हो नहीं कर सकता है यह नहीं कर सकता वो नहीं कर सकता पता नहीं कोई कर सके या ना कर सके पर मैं कर सकती हूं तो मेरा यहाँ पर आपको ना मैं एक feeling एक भावना प्रकट करना चाहा रही हूँ इस scan की मदद से जो यह बता रही है कि बिटा यह जो काम है करना speak वो मैं कर सकती हूँ अभी मैं बात कर सकती हूँ मैं क्या है बेंगॉली में बोल सकती हूँ ऐसी ही दूसरा वाक्य है I could walk for three kilometers when I was a child मैं तीन किलो मीटर चल सकता था जब मैं बच्चा था अब नहीं चल सकती ठीक है बच्चपन में हो सकता था तो यहां काम क्या और यहां पर चलने का काम है है ना walk walk क्या है walk अपने आप में एक काम है तो यहां पर चलने का काम हो रहा है अब यहां पर मैं बोल रहा हूँ I could walk for three kilometers when I was a child मैं तीन किलो मीटर के लिए चल सकती थी जब मैं बच्ची थी यहां पर यह जो could वाला शब्द है यह could शब्द पता है क्या बता रहा है यह could वाला जो शब्द है वो यह बता रहा है कि यह काम में कर सकती थी पर अब नहीं कर सकती यानिकी कुट जो है वो काई वो के पीछे का क्या है बिटा वाक करना पर क्या वो कना से यह की पता रहा है कि I can speak in मेंगॉली कि में बंगाली में बात कर सकती हूँ ये मैं अभी भी कर सकती हूँ लेकिन यहीं पर i could walk for three kilometers यह जो वॉक है ना चलने का काम तीन किलोमेटर चलने का काम यह कुड मुझे यह शब्द जो है यह मुझे यह बता रहे है कि मैं चल सकती थी 3 किलोमेटर जब मैं बच्ची थी अब नहीं चल सकती अब थोड़ा से चलके ठंक जाते हैं कमर में दुखता है कुछ भी हो सकता है पर यह जो काम है इसके करने के पीछे की भावना क्या प्रकट कर रही हूं मैं मूड कैसा दिखा रही हूं यह एक प्रकट कर रही हूं आपके सामने मैं यह फीलिंग रख रही हूं कि भाई काम में पहले कर सकती अब नहीं हो सकता ऐसे ही आई विल कंप्लें अब यू तुद अप्रिंसिपल मैं तुम्हारे क्या है यहां पर क्या है यहां पर काम क्या है बेटा अब आउट यू क्या है रही हूं मैं धंकी देना चाहिए मैं तुम्हारे बारे में कंप्लें कर दूंगी समझे मैं तुम्हारे बारे में कंप्लें कर दूंगी तो यहां पर क्या है यहां पर जो कंप्लें करना का जो काम है शिकायत का जो काम है उसके पीछे की भावना कुछ ऐसी है कि मैं को यह बथाना चाह रही हूं कि मैं क्या कर दूँगी कि यह जो आपका कम्प्लेइन है we कि आपको काम को करने के के पीछे मेरी feeling कैसी है वो बता रहे है मेरा मूडस कैसा है ओटा होते हैं जाद आपको सोचने के ज़रद भीने के model verbs क्या है कुछ नहीं बिटा वह मुख्य क्रिया को करने के पीछे में काम को में वर्ब को करने के पीछे की feeling और mood बताने में मदद करते हैं सिंपल चलो ठीक है यह तो हो गया समझाना अब किताबी भाषा के अरुसार पढ़ लेते हैं देखो कुछ यह है इसकी परिभाषा कि a model verb is a type of verb model verb एक ऐसी क्रिया का रूप है एक ऐसा type of verb है that is used जिसका इस्तमाल करते हैं हम to indicate modality जिसका हम modality दर्शाने में इस्तमाल करते है modality यानि कि अलग-अलग आप कह सकते हो बिटा क्या अलग-अलग mood अलग-अलग feeling कौनजी feeling अब यह जो नीचे मांगना यह सबी क्या है यह मेरी feelings है कोई भी काम करने के लिए मैं कई बार अनुमती मांग रही हूं यह feeling मुझे कैसे पता चलती है किसी model verb का उप्योग करके कोई सब्सक्राइब काम के होने की कितनी समभावना है likelihood भई हो सकता है आज बारिश हो जाए it is possible या फिर it might rain today हाना आज शायद बारिश हो गी तो यहाँ पर क्या है अबONG runway train rain क्या है इड़ा एक काम है बारिश होती है हाना तुम्हें करना हिं करना obligation थे बचकी निकल सकते चाहरा कि निकलसा है गिव प्रश को होता है कि ईयु passions无ौ अपने से बड़ों की विजत करनी है और करनी है तो करनी से बचकी निकल सकते सबीविकान परमीसिंट कहना गूट्फोंच इसे पूछते एक लीचनमे त्रिंग को मैं जा सकता हूं कहां टॉयलेट या मैं पानी पी सकता हूं कहना है कि जो काम DiM को किया करना रोपन आप Durvazah जो काम है दर्वाजे को उसके पिछ लिन्मृता से पूंच है क्या प्रीज दर्वाजा ऑजर कर सकते हैं Can you please open the door तो यह भी घुछे कौन बता रहे है मैं एक बारी में 2 पराठे गहा सकते हूं और यह मेरी क्या इतना काम कर सकती हो। अना तो खाने का क्या है खाने की पीछे का feeling कैसे कि यह काम इतना तो मैं कर सकती मृणे this यह मेरी Capacity बताने में model वह हेल्फ करते है। वैसी suggestion यार तुमे न डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए, तुम्हारी तबुट धर भात खराब है,速 तुम बिमार धिकहरो तुमें जाके टॉक्टर को दिखा लेना तो उसकी वह बताने के लिए मैं किसका इस्तेमाल करें मैं मॉडल वब का इस्तेमाल करें वैसे बेटा मैं अगर ओडर देना चाहूं आपको ठीक है वैसी ही अगर मैं आपको ओडर देना चाहूं तो क्या हो जाएगा तब भी मैं मॉडल वब का इस्तेमाल करके ही ओडर दूं क्लाइम करना है mountain, वो मैं चड़ सकती हूँ, पहाड चड़ सकती हूँ, तो यह मेरी ability, यह मेरी शमत है, हो सकता है, कोई और कर सके या ना कर सके, मैं तो कर सकती हूँ, तो यह सारी जो मुख्य कार्य करने के पीछे की जो feelings और जो mood होता है, वो बताने में मदद करता है, मेरा model ठीके बटा, अब इतने सारे mood होते हैं हमारी जिंदगी में, इतने सारी feelings होते हैं हमारी जिंदगी में, तो क्या एक ऐसा शब्द है जो सारी feelings बता देगा, नहीं, ऐसे कई सारे शब्द हैं जिनका हम प्रयोग करते हैं और वो अलग-अलग-अलग-अलग हमारे mood बताते हैं can हो गया मैं हो गया है मैं से बोलते हैं मैं can I come in में I use your bathroom क्या मैं अंदर आ सकता हूं क्या मैं आपका बातरूम इस्तिमाल कर सकता हूं you must respect your elders यहा पर क्या बोल रहे हूं मैं तुम्हें करना चाहिए respect अपने elders को वैसे ही बेटा शयाल होता है will could might should would, dare, ought to, यह क्या है बेटा, यह कुछ अलग अलग प्रकार के आपके model verbs हैं, ठीक है, यह से भी बहुत जादा होते हैं, लेकिन आपको tension लेने की ज़रूद नहीं है, यह बहुत सारे होते हैं, और इनका क्या होता है, इनका ना हर एक model verb का, यह सारे क्या हैं बेटा, यह model verbs हैं, और इन सभी model verbs का क्या होता है, इन सभी model verbs का एक निरधारित काम होता है, कि अगर can है, तो can ना कोई limited feelings बता रहा होगा, मुख्य काम करने की, शुड है, तो should कोई limited feelings बता रहा होगा, मुख्य काम करने की, वैसे ही में है, तो में कोई दूसरी feelings बता रहा होगा, मुख्य काम कर के झाल कि जा वर शब्सक्राइव और भील। खो भी इंगे तो मॉडल वर्ब का था कारिया कि मॉडल वर्ब करने के पीछे की feeling या मूड के साथ हा सारी होती है झाओ और यह सब ही अलग अलग कोई ना कोई-अझा शुक्ता रहे रही होते हैं कोई-छी कारे को करने की पीछे का अब क्या आपको ये सारे पढ़ने हैं क्या मैं इतने सारे पढ़ने पढ़ेंगे नहीं बेटा आपको टेंशन लेने की जुरूत नहीं है आपके सलेबस में आपको केवल जो मैं हाइलाइट करें आपको केवल इस्तमाल पढ़ना है must का, shall का इस्तमाल हम कहां कहां करते हैं, कौनसी-कौनसी feelings बताने में करते हैं, will का इस्तमाल हम कहां कहां और कौनसी-कौनसी feelings बताने में करते हैं, should और would का इस्तमाल हम कहां कहां और कौनसी feelings बताने में करते हैं और dare और ought to का हम कहां कहां और कौनसी feelings बताने में इस्तमाल करते हैं केवल आपको इनके इस्तमाल पढ़ने है यानि की 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 आपको केवल 7 प्रकार के 7 प्रकार के model verbs पढ़ने की जरुवत है बागी आपको नहीं पढ़ने हैं आपके एक्जाम में केवल इतने ही पूछे जाएंगे ठीक है तो आज की क्लास में हम सबसे पहले उठा रहे हैं क्या हम सबसे पहले उठा रहे हैं must की must का इस्तमाल कब-कब होता है कौनसी कौनसी feeling दिखाने के लिए होता है इतना समझ में आगे कोई डाउट रहे तो वीडियो के नीचे आप लो कॉमें सेक्शन में डाउट सकते हो चालो तब आगे आते अब must क्या है बिटा must एक ऐसा शब्द है जो की क्या है जो की एक प्रकार का model वर्ब है ठीक है यह एक प्रकार का model वर्ब है और यह कहां इस्तमाल होता है मास्ट इस यूज्ड वेन वीवांट टू पूट एंफसेज एंफसेज यानि की बिटा क्या दबाव हना देखो पहले हिंदी में पढ़ लेते हैं मस्ट का उपयोग कहा होता है एक उपयोग तब किया जाता है जब हम किसी छीज पर जोर देना चाहते हैं यह तो तुम्हें करना करना चाहिए भाई तुम्हें अपने से बड़ों का आधर करना चाहिए मैं दबाव दे रहे हूं जोर डाल रहे हूं कि तुम्हें करना चाहिए अपने से बड़ों का आधर ठीक है और यह दिखाना चाहते हैं कि यह काम कितना यह कितना महत्वपूर्ण है हना या तो हम क्या क जटाहे है मस्ट का उपिएग हम तब-तब करते हैं जब जब हम किसी चीज़ पर बदेना चाहते है या फिर हम यह बताना चाहते हैं कि वो जो काम जिसके बारे में हम बात कर। रहें वो कितना है महतवपून है ठीके और उसकी कितनी आवशकता हैं तो यह काम को करने के पीछे के तीन फीलिंग्स जो है हना वैसे तो बहुत सारी फीलिंग्स बताते हैं वो बेटा हम अभी अभी देखेंगे बट उन में से कुछ मुख्य फीलिंग्स क्या है मस्ट का उपियोग हम तब तब करते हैं जब हमना किसी काम पर जोड डालना जाते हैं रिस्पेक्ट का काम है इजद करने का काम है वो तो तुम्हें करना ही करना है तो मैं जोड डाल रही हूं वैसे ही बेटा मैं हो सकता है किसी चीज की आपको क्या बता रही हूं मैं आपको किसी चीज की महत्वपूर्टा बता रही हूं कि भाई अगर सर्दी में हना मनाली घू काने का नहीं की वह सब्सक्राइब फाइंस कि एंटाइब किसे चीज़ की आवशक्ता हम बतानी उसकी काम को करने के आवशकता उसकी काम को करने की महतवा पूर्ठा गया थἹ वह आगे हम थोड़े से एक्जामपल्स देखेंगे आपको साथ अच्छे से समझ में आएगा I must work hard on English मैं जो डालना चाहरी हूं यहां पर feeling क्या है बेटा मेरी ध्यान से न मस्ट आपको कुछ नहीं करना है बस आपको जो साथ मॉडल हो आज हम पहला पढ़ रहें मस्ट आपको के यह वाक्या मिरसे कुछ इस प्रकार की बात करना चाह रहें तो आप ना उसके साब से समझ जाओगे कि वहां पर कौन सा मॉडल आना चाहिए तो बेटा क्या है देखो अगर आप किसी चीज पर डालना चाहो तो आप मस्ट का प्रयोग करोगे जैसे कि I must work hard on English यार मुझे न जो डाल रहें वैसे ही you must not tell it to anyone it's a secret हम बोलते ना शार्तु यह किसी को नहीं बताएगा यह एक राज है यह क्या है यह हमारा secret है तो बेटा क्या होता है हम तब हम क्या है हम इस चीज को ना बताने पर कोई क्या है टेल का काम आपको क्या करना है आपको नहीं करना है हम बोलत नहीं करना है तो मैं क्या करूंगी मस्ट का उप्योग करूंगी कि तुझे नहीं बताना है किसी को भी it is a secret यह secret है ठीक है अब देखो this food must not be eaten इस खाने को नहीं खाना है किसी को भी यह खाना नहीं खाना चाहिए हना नहीं खाया जाएगा क्यों it has gone bad क्योंकि यह गंदा खर तो बिटा जिब हमारी feeling यह होते कि हम किसी को काम की करने के उपर बहुत दबाव जोड आलना चाहते कि तुम्हें करना ही नहीं है या तो तुम्हें करना ही करना है हना तब हम must का उप्योग करते हैं आगे समझ में सभी बच्चों को clear है यहां तक आगे बढ़ते हैं आप द देना चाहते हूं और आपको उस पर जोर डालना है वी यूज मस्ट हम मस्ट का इस्तमाल करते हैं तो गिव एंफसेज ताकि हम क्या दे सकें ताकि हम जोर दे सकें किस पर एक ओपिनियन पर यानि कि किसी राय पर जोर दे सकें I must admit it was very I was very scared मिर को तो ये बात माननी चाह रहे हो कि भाई मैं डर गया था मैं डर गया था इस बात पर आप जोर देना चाह रहे हो तो आपने बोला I must admit मुझे मान लेना चाहिए कि मैं डर तो गया था ठीक है I was very scared में बहुत ज़्यादा डर गया था तो आप अपनी इस राय पर आपका ये मानना है कि आप क्या ह हो गया थे आपने डर गया थे आप इस पर जोर देना चाह रहे हो वैसे ही I must say this food is delicious बहुत तो मानने पड़ेगा खाना तो बड़ा ही स्वाधिष्ट है अना मानना तो बड़ेगा खाना तो बड़ा ही स्वाधिष्ट है तो आपका ये राय क्या है आपने खाना खाया और आ ना चाहरे है यहाँ ना चाहरे तो आपक्या बोलोगे है आप मस्ट का इस्तमाल करें तो मुझे कहना पड़ेगा कि खाना तो भूत स्वाधिश्ट है तो आपकी राय में खाना भूत आइस बाद प्याइब पिटा डालैंगा जाहरे हैं सब्सक्राइब करते हो CLEAR है सबींग सुझाव देना चाहते हो कि यह कर ले तब आप मस्ट का उप्यूग करते हो देखो यू मस्ट कमेंड विजिट उस वाइल यू आ इन लंडन ऐसे हम जब किसी रिष्टेदार के घर जाते हैं तो हम बोलते हैं वह रिष्टेदार हमसे के अरे-अरे अगर आप अगली बार दिल की आती ना तो जब हम क्या है बिटा जब हम किसी को कोई सुझाव देना चाहते हैं हम किसी को कुछ रिकमेंड करना चाहते कि यह तो आपको करना ही है यह तो आप करी लिना तब हम मस्ट का उप्योग करते हैं तो अगर मैं यहां पर बोल रहे हैं कि you must come and visit us तुमें हम से आक जवाब हैतरीन पिच्चर और अब हम सब को बताना चाहते हैं कि यह वह पिच्चर कितनी अची थी तो हम क्या करेंगे बिटा तब हम जाकर दूसरों को बोलते ना कि यार तुझे ना वह पिच्चर देख करां जो बढ़ी अच्छी थी और बहुत मजया है उस पिच्चर मे तो आप क्या दे रहे हो दूसरे को भी सुझाव दे रहे हो कि यह काम करके आ तो बेटा क्या है जब हम किसी को सुझाव देते हैं कोई चीज का सुझाव देते हैं तब हम मस्ट का उप्योग करते हैं हम बोलते ना कि यार तुझे ना उस रेस्टरान में जाके खाना खाना बड़ा ही टेस्टी होता है तो you must go and eat in that restaurant in that restaurant because their food is very delicious ठीक है उनका जो खाना है वो बड़ा ही अच्छा होता है तो यहां पर क्या बोल रहे हैं हम एक सुझाव दे रहे हैं कि भाई आपको ना वहां जाके खाना खाना चाहिए वहां बड़ा ही टेस्टी खाना है हाना तुम्हेना यह picture देखने चाहिए बड़ा पिचर है तो you must see this film it's a good film तो ऐसे करके हम क्या करते हैं बिटा ऐसे करके जब हम किसी को सुझाव देते हैं तो हम must का उप्योग करते हैं ठीक है अच्छा अगर मैं किसी को बोलना चाहूं कि यार तुझे न पढ़ाई कर लेनी चाहिए अगर तुझे पास होना है तो मैं क्या बोलूँ कि you must study if you want to क्या है if you want to pass your exam तो यहां पर मैं क्या सुझाव दे रही हूं कि बिटा अगर आपको पास करना है अपना अग्जाम तो आपको पढ़ाई कर लेनी चाहिए हना तो मैं तब भी must का उप्योग कर सकते हूं तो मैं क्या कर रही हूं मैं आपको सुझाव दे रही हूं बैसे ही च समसे का मस्ती प्रतीशत सच तो हो गई होगा हम ऐसा अंदाजा लगाते हैं जिसको हम यह मान के चलते हैं कि ऐसा तो हो गई होगा छोटा मोटा अंदाजा नहीं जिसके होने के चांसे बहुत कम हैं ऐसा अंदाजा लगाना जिसका तुम्हें पता है कि यह तो ना यह सच है हर तरह आसमान में क्या है हर तरह आसमान में वो दिग गई मुझे काले बादल आ चुके तो मुझे पता चल रहा है कि आप बारिश होगी होगी और बारिश के होने की सम्भावना बहुत जादा है हना और मैं अंदाजा लगा रही हूं क्योंकि अभी हुई नहीं है मैं बोल किलो मीटर लंबी जो दौड होती है तो अब क्या है अब हम बोल रहे हैं यार तुम ठक गए होगे हना इतनी लंबी दौड में दौडने के बाद तो यहाँ पर बेटा क्या है मैंने मस्ट का किया उप्यो क्यूं क्यों कि मैं अन्दाजा लगा रही हूं कि यह व्यक्ति ठक होगा इतना लम्बा दोड़ने के बाद प्र ये सत्यभी है और ये अधिक्तर क्या है ये अलमॉस्ट सच ही है मैं उसने मुझे बताया नहीं है कि वह ठंग्या है पर मुझे जाहिर सी बात है इतना या जब दोड़ के आया तो कोई इंसान थक जाएगा तो मुझे पता There लगाते हैं जिसका होना है ही ठीक है जिसका होना के सबसे जादा चांसे हैं आप उसका जब अंदाज़ा लगा तो आप मस्ट का उप्योग करते हो तुबारा से समझना बिटा आप किसी ऐसी चीज का अंदाज़ा लगाते हो किसी ऐसे काम का अंदाज़ा लगाते हो जिसका हो जाहिड सी बात है वो थके गई तो हम उस चीज का अंदाजा लगाते हैं तो हम क्या बोलेंगे कि यार तुम थक गई होगे न इतना लंबा दोड क्या है हम थक गया है वह भी खुद बता देगा वह थक पर आप अभी अंदाजा लगा रहे हो तो अपने मस्ट का प्रयोग किय हो और जहां तक है मुझे लग रहा है कि पकका पका चोरी ही हुई है तो जो मैं जिस चीज का मैं अंदाजा लगा रहे हूं उस चीज के अंदाजा लगाने का सत्य होने का जो चांस है बहुत हाई है तब हम मस्ट का उप्योग करेंगे अब मैंने क्या लिखा है मैंने बोला समझ में आ गया क्लियर है ऐसा अंदाजा लगाएं जिसके सच होने के बहुत चांसे हैं मस्ट का प्रयोग होगा चलिए क्वेश्ट आब जो आपका पॉइंट नंबर फाइव है जहां पे पांच हो उप्योग जो है मस्ट का वह यह है कि मस्ट तब इस्तमाल होता है जब हम कि आपके लिए क्या है करना है ही है यह काम करना आपके लिए क्या बन चुका है बिटा यह आपको कंपोल्चन हम बूलेंगे हिंदी में कैसे बोलेंगे हम इस इसको बोलेंगे कि भाई तुम ना इससे निकल नहीं सकते करना है ठीक है तो कंपल्चन यानि कि करना है है तो करना करना है तो करना है कमपल सरी भई तुम निकल नहीं सकते तो क्या हम बोल रहे हैं if you are visiting London a good map is must हना तो मैं क्या बोल रही हूं कि अगर तुम लंडन जा रहे हो तो एक अच्छा मैप होना जरूरी है और जरूरी है तो जरूरी है क्योंकि ऐसे तो तुम नहीं गूंपा क्लोट्स हाना तो आपको क्या करना है आपको वुलन क्लोट्स कैरी करने करने अगर आप कश्मीर जाने वहां थंड होगी साहिट सी बात है बरफ गिरी होगी अगर वह नहीं लेकर तो फिर आप तो वहां पे जम जाओगे तो यह काम क्या है यह काम तो कंपल सरी है आपको कैरी करने ही करने है आपको लेकर जाना ही जाने तो ले जाने का जो काम है क्या ले जाना उनी कपड़े ले जाने का जो काम है वो तो करना ही करना है उसमें तुम बच नहीं सकते करना है तो करना है हना वरना तो फिर आप वहाँ पे जम जाओगे जीदी सी बात है तो मस्ट यह सभी पाँच जो है चीजे पाँच फीलिंग्स हमें बताता है ठीक है बिटा आगे सभी को समझ में इतना तो जल्दी से अब हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग आ जाएंगे हमारे कुईज पर और करेंगे आप लोग की नॉलिज टेस्ट चलो तो यह है आपका कुईज नंबर वा यह मस्ट कैन शुड या नन चिल्डरन मस्ट नॉट रॉन इन दे कॉलिडोस शुड नॉट या फिर कैन नॉट ठीक है चालो अगला क्वेश्चिन आई मस्ट से यू लुक रियली वेल मुझे तो कहना पड़ेगा यार आप बहुती सुन्दर लग रहे हो आप बहुती अच और मैं सुझ्चाओ दे रही हूं यहां किसी चीज के होने की संभावना क्या बतार हूं किसी संभावना क्य बतार ही हूं या फिर नन इन में से कोई सा भी सही option है मताओ ठीक है चलो देखे answer तो देखो children बेटा यहाँ पर ना cannot किसका मतलब यह थोड़ी children दौड़ नहीं सकते क्या क्यों के पैर नहीं है दौड़ नहीं सकते सब दौड़ेंगे should not मैं एड़वाइस थोड़ी दिर्यू मैं दौणा ही नहीं है children स्टी को यह काम नहीं करने तो यह चो दौड़ने का ना रन करले का जो का मैं गेंचीक ना वहीं करना है यह काम जो है उसके करने के पीछे की का सब ejercine एक है कि नहीं करने मना कर रही है जोड डाल रहीं को कि नहीं करना है ऐसे ही बेटा मैंने बोला आयमस्त से मानना पड़ए आप बहुत ही अच्छे दिख रहे हो तो यह तो मेरा क्या है यह क्या है को हम उबूच्छ लिगा मिरेए तो यह क्या है यह बेटा ओपlay यह मेरी राय है तो option number a यहां पर सही है और वैसे ही बिटा option number a यहां पर भी सही है आया समझ में तो देखो ज्यादा तो है नहीं कुछ भी बहुत इजी है model verbs के अंदर आप समझ चुके model verbs के हैं वो हमें हमारी feeling या mood बताने में मदद करते हैं किसके पीछे का mood जिंदगी जीना लिण नई हम जो काम कर रहे हैं हाना उस काम को करने के पीछे का मेरा mood क्या है मेरी feeling क्या है वो बताने में वो मेरी मदद करते है main action ङलो main verb क्यालो रहे हैं बहुत सारे होते हैं हर यक अलग-उलग जो हमारा model verb हूह वो अलग-उलग feeling बताता है आज हमने डेखा कि must जो है वो कौन सी feeling बताता है जब हम अपनी कोई opinion देना चाह रहे है अपनी कोई राय देना चाह रहे है और अपनी राय पर जोर डालना चाह रहे है तब हम क्या बोलते हैं तब हम इसका use करते हैं हम किसी काम पे जोर देना चाह रहे हैं काम पर अगर मैं जोर देना चाह रही हूँ तब मैं क्या करती हूँ तब मैं मस्ट का उपयोग करती हूँ उसके साथ ही साथ बिटा अगर मैं आपको बोलना चाह रही हूँ कमपल्शन किसी चीज को लेकर कि भाई तुम्हें ये करना है तो करना है तब मैं इसका यूज करती हूँ, हना, और ऐसे बहुत सारे जगाओं पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जब हम किसे को कोई सुझाओ देना चाहते हैं, कि भई, आपको ये काम कर लेना चाहिए, तब भी हम इस Kriya का, Must का, Model Verb का इस्तेमाल करते हैं, और एसे बहुत सारे हैं हना इसके इस्तमाल जैसे कि आज मैंने बताये कि फेकुल पांच- इस्तमाल है तो वहाँ वहाँ हम इस निका इस्तमाल करते है अब implies को लाप के उपर जो हूमवक मिल रहा है उस होमवक को आपको करना है ता कि आप अच्छे से क्या कर सके बिटा ता कि आप अच्छे से इस टॉपिक को और ज्यादा बहतर से समझ जाए और अगली क्लास में आपको बताऊंगी कि ओट टू यह जो मॉडल वर्ब है इसको हम कहां प क्सिए लेक कज में आपको बताती तैए